कीपैड के नंबर को एंड्रोइड मोबाइल में लेना काफी असान है क्योंकि एंड्रोइड मोबाइल में काफी स्टोरेज होती है जिसका असानी से कीपैड के नंबर एंड्रोइड मोबाइल में आ सकती है अगर हम एंड्रोइड मोबाइल के नंबर को कीपैड मोबाइल में transfer करेंगे तो कीपैड में वहाँ पे storage की problem आ जाए क्योंकि कीपैड मुबाइल की internal storage तो उती है तो वहाँ पे सारे नंबर एक साथ नहीं जा पाता तो अगर हम कीपैड मुबाइल में एक एक आपको इस keyword को यहाँ पर search कर लेना है तो आपके समने बहुत सारी अप्लिकेशन आ जागी तो आपको यहाँ पर पर सलग कर दिया जाएगा कि आपके SIM कार्ड में कितने नंबर सेफ है और आपके मुबाइल में कितने नंबर सेफ है तो आप य देखते है है तो आपके सभी नंबर यहां पर सिलेक्ट हो जाएंगे इसके बाद आपको यहां पर कोपी के आइकन पर यहां पर क्लिक कर देना है तो आपके यह सभी नंबर एक क्लिक में यहां पर पर आपको पता होगा कीपैड मोबाइल में कुछी नंबर सेफ थे अब मैं आपको यहां पर किपैड मोबाइल कीपैड मोबाइल में त्रांसफर कर सकती है तो जैसे कि मैंने आपको बोला था कि MI के मोबाइल में कुंटक्ट नंबर को SIM में कोपी करने के लिए आमें किसी भी application के जुर्थ नहीं पड़ती है हम सैटिंग के माध्यान से इसके बाद आपको आपको एक gonna कोपी करते लिए तो इसके बाद आपको एक्सपूर्ट कारण कर देना़ अगर आपके मोबाइल में दो SIM कार्ड लगी होगी तो आपको वापे दोनों SIM कार्ड वापे सो हो जाएगे आपको जिस भी SIM कार्ड में नंबर कोपी करने हैं आपको उस SIM कार्ड पर वहाँ भी क्लिक कर देना है कि इसके राद आपके contact list ओपन हो जाएगी आपको जो भी नंबर अपनी SIM कार्ड में कोपी करने आपको उन नंबर को या पर सेख में लैगे पर सेलेक्ट करेंगे तो इसके बाद आपके वो सबी नंबर आपके सिम कार्ड में या पर कॉप्पी हो जाएंगे